दोस्तों नमस्कार। तो आज हम केचुआ पालन की Vermicomposting की वर्मी कंपोस्ट की पार्ट थर्ड वीडियो लेके आ चुके हैं और इसमें हम बात करने वाले हैं केचुओं का जीवन चक्र, केचुओं का life cycle, earthworm life cycle और उससे उसके जीवन से संबंधित जानकारियाँ, उससे कुछ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो कि आपको एक अच्छा केचुआ पालन करने में मदद करेंगी अगर आप इनको ध्यान में रखेंगे। और इसको केचुओं को समझने में इनको किस तरह की वातावरण चाहिए, किस तरह का एनवायरनमेंट चाहिए पनपने के लिए और इनको इनकी क्या रिप्रोडक्शन कैपेसिटी है, कि पूरा लाइफ साइकिल इनका प्रॉपर समझने में आपको मदद मिल जाएगी। तो दोस्तों देखिए, जो केचुआ है वो द्विलिंगी है या बाइसेक्सुअल है या हर्माफ्रोडाइट है। इसका मतलब है कि एक ही शरीर में नर और मादा जननांग या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होंगे, male and female reproductive organs एक ही केचुए में होंगे या पाए जाते। केचुए लगभग 30 से 45 दिन में वयस्क हो जाते हैं और प्रजनन करने लगते हैं। 30 से 45 दिन के अंदर ही रिप्रोडक्शन, इसके बाद रिप्रोडक्शन स्टार्ट कर देते हैं। तो द्विलिंगी होने के बावजूद भी, बाइसेक्सुअल या हर्माफ्रोडाइट इसको कह लो, के बावजूद भी केचुओं में निषेचन या फर्टिलाइजेशन दो केचुओं के मिलन से ही संभव हो पाता है, क्योंकि इनके शरीर में नर तथा जो मादा जनांग है, फीमेल और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है, वो दूर दूर स्थित होते हैं और नर शुक्राणु या स्पर्म जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, या और मादा शुक्राणु या ओवम के परिपक्व होने का समय भी अलग अलग होता है। इसके कारण ही दो केचुओं को मिलना पड़ता है आपस में। संभोग प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद केचुए कोकून बनाते हैं। केचुओं में जो मैथुन प्रक्रिया है वो लगभग एक घंटे तक चलती है। कोकून का जो निर्माण है वो लगभग छह घंटों में पूर्ण हो जाता है। एक कोकून आप एक अंडे की तरह समझ लीजिए। और जो केचुए हैं, एक केचुआ सतारह से पच्चीस कोकून बनाता है और एक कोकून में कोकून से औसतन तीन केचुओं का जन्म होता है। केचुओं में जो कोकून बनाने की क्षमता है वो ज़्यादातर छः माह तक ही होती है। इसके बाद इनमें कोकून बनाने की क्षमता घट जाती है। जो और एक और पॉइंट है कि केचुओं में जो देखने और सुनने के लिए कोई भी अंग नहीं होते, किंतु ये ध्वनि मतलब साउंड और प्रकाश के प्रति संवेदनशील होते हैं, लाइट के प्रति सेंसिटिव होते हैं और इनका शीघ्रता से इनको महसूस कर सकते हैं, ध्वनि को और प्रकाश को। और शरीर के ऊपर इनके एक श्लेष्मा की या म्यूकस की एक अत्यंत पतली और आप कह सकते हैं लचीली परत मौजूद होती है, जो इनके शरीर के लिए एक सुरक्षा कवच की तरह कार्य करती है। और एक अन्य जानकारी अगर आपको दूं कि शरीर के दोनों सिरे इनके नुकीले होते हैं और जो भूमि में सुरंग बनाने में इनको सहायता करते हैं। इनमें शरीर के दोनों सिरों पर आगे तथा पीछे की ओर चलने की, लोकोमोशन करने की क्षमता होती है। और मिट्टी या कचरे में रहकर दिन में औसतन ये 20 बार ऊपर नीचे एवं नीचे से ऊपर आते हैं। केचुआ प्रतिदिन अपने वजन का लगभग पाँच गुना कचरा खाता है। लगभग एक किलो केचुए हजार संख्या चार से पाँच किलोग्राम कचरा प्रतिदिन खा जाते हैं। एक किलो मान लो आपको हजार संख्या आती है तो उसमें चार से पाँच किलोग्राम ये कचरा प्रतिदिन खा सकते हैं एक किलो केचुए। तो इसके आपको वर्मी कल्चर या वर्मी कंपोस्ट अगर करना है आपको, इसमें आपको समझने में मदद मिलेगी कि कितना किलो अगर कचरा है तो कितने किलो आपको केचुआ चाहिए। रहन सहन के समय संख्या अधिक हो जाने एवं जगह की कमी होने पर इनमें प्रजनन दर घट जाती है, रिप्रोडक्टिव जो रेट है वो घट जाता है। इस विशेषता के कारण ही केंचुओं का केंचुआ खाद जो निर्माण है, vermicomposting है, उसके दौरान जो अतिरिक्त उसके दौरान जो अतिरिक्त केंचुए हैं वो दूसरी जगह स्थानांतरित कर देना अत्यंत आवश्यक है। केंचुए सूखी मिट्टी या सूखे व ताजे कचरे को खाना पसंद नहीं करते, इसलिए केंचुआ खाद निर्माण के दौरान कचरे में नमी की मात्रा 30 से 40 प्रतिशत और कचरे का अर्ध सड़ा या सेमी डिकम्पोज होना अत्यंत आवश्यक है, तो इस पे भी आप ध्यान दें। केंचुए के शरीर में पचासी प्रतिशत पानी होता है और ये शरीर के द्वारा ही श्वसन या जिसको बोलते सांस लेते हैं या उत्सर्जन एक्सक्रीशन वेस्ट भी आपका वेस्ट भी का कार्य भी पूरे पूरा कार्य करता है। जो कार्बनिक पदार्थ खाने वाले केंचुओं का रंग मांसल होता है, जबकि जो मिट्टी खाने वाले केंचुए हैं वो रंगहीन होते हैं, उनमें रंग नहीं होता। केंचुओं में जो वायवीय श्वसन या एरोबिक रेस्पिरेशन जिसको बोलते हैं, ऑक्सीजन की रेस्पिरेशन, जिसके लिए इनके शरीर में कोई विशेष अंग नहीं होते, जो त्वचा है उससे सांस लेते हैं। श्वसन क्रिया है या गैसों का जो आदान प्रदान है वो जो इनकी देह है या इनकी जो बॉडी है उनकी जो उसकी जो पतली त्वचा है उससे ही होती है। और एक और अगर फैक्ट है कि एक केंचुए से एक वर्ष में अनुकूल परिस्थितियों में पाँच हजार से लेके सात हजार तक केंचुए प्रजनित होते हैं। और जो केंचुओं का रंग जो भूरा रंग होता है वो एक विशेष पिगमेंट की वजह से होता है जिसको बोलते हैं पोरफायरन। और जो शरीर की त्वचा सूखने पर केंचुआ घुटन महसूस करता है और श्वसन या गैसों का आदान प्रदान न होने से मर जाता है। और एक लास्ट पॉइंट है, जो शरीर की जो ऊतकों हैं, इनके जो टिश्यूज है उसमें 50 से 75 प्रतिशत प्रोटीन, 6 से 10 प्रतिशत वसा या जिसको फैट बोलते हैं, कैल्शियम, फास्फोरस और अन्य खनिज या लवण पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं। इसलिए इन्हें प्रोटीन एवं ऊर्जा का अच्छा स्रोत माना गया है। तभी जो बर्ड्स होते हैं आपने देखा होगा कि केंचुओं को पसंद करते हैं, क्योंकि इनमें इस तरह का प्रोटीन्स काफ़ी मात्रा में 50 से 75 प्रतिशत प्रोटीन पाए जाते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमने एक तो केंचुओं के बारे में इनकी ये किस तरह से इनका जो जीवन चक्र है उसके बारे में देखा और इनसे जो इसके जीवन से संबंधित जानकारी है जिससे हमें एक अच्छा वर्मी कंपोस्ट यूनिट लगाने में मदद होगी, अच्छा केंचुआ पालन करने में मदद हो सकती है अगर हम इनको बातों को ध्यान में रखेंगे। तो दोस्तों अगर आपका किसी भी तरह का सवाल है तो आप पूछ लीजिए कमेंट करके। तो इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।